Hello friends, welcome to our channel. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे ध्वनि तरंग साउंड वेव का 100 प्लस MCQ क्वेश्चन है, इसका हम लोग आज part 2 यहाँ पे डिस्कस करेंगे। part 1 हम लोग पिछले वीडियो में कंप्लीट कर लिए हैं, जो कि 1 से लेके 52 क्वेश्चन वहाँ पे कवर किए हैं, और इस वीडियो में हम लोग 53 नंबर क्वेश्चन से डिस्कस करेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, यदि एक तरंग की आवृत्ति बढ़ती है तो इसकी तरंगदैर्ध्य पर क्या प्रभाव होता है। इसके लिए एक फॉर्मूला है, क्या है, nu equal to C by lambda. C है यहाँ पे तरंग दैर्ध्य, सी यहाँ पे है तरंग दैर्ध्य, और जो यहाँ पे न्यू है ये होता है फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति। तो अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा तो तरंग दैर्ध्य घटेगा, क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, और तरंग दैर्ध्य बढ़ेगा तो आवृत्ति घटेगा। यहाँ पे क्या हो रहा है, आवृत्ति बढ़ती है, अगर आवृत्ति बढ़ेगा तो तरंग दैर्ध्य घट जाएगा। तो इसका कौन सा ऑप्शन है, इसका इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यह घट जाता है। ये फॉर्मूला से यहाँ पे ये सॉल्व हो जाएगा, nu equal to C by lambda. Next question है, पानी के अंदर की वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, क्या है, सोनार, S O N A R. पानी के अंदर की वस्तु को पता लगाने के लिए सोनार यंत्र का उपयोग किया जाता है। सोनार का फुल फॉर्म क्या है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। क्या है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। अगला क्वेश्चन है, शोर के किस स्तर से ऊपर का शोर कान में दर्द एवं क्षति का कारण होता है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, लगभग 130 डेसिबल। शोर के 130 डेसिबल से ऊपर का शोर कान में दर्द एवं क्षति का कारण होता है, और साधारण बातचीत 30 से 35 डेसिबल के स्तर का होता है। साधारण बातचीत जो हम लोग करते हैं वो 30 से 35 डेसिबल के स्तर का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑडियो हेडफोन की सबसे पहली जोड़ी 1910 में किसके द्वारा बनाई गई थी? इसका सही उत्तर है option number B, Nathaniel Baldwin. क्या है, नथानियल बॉल्डविन, और कभी-कभी इंग्लिश में भी लिखा रहता है N A T H A R I E L B A L D W I N. तो ऑडियो हेडफोन की सबसे पहली जोड़ी 1910 ईस्वी में नथानियल बॉल्डविन के द्वारा बनाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सॉफ्ट की आवर्तन गति को निर्धारित करने के लिए डैश इस्तेमाल किया जाता है। क्या इस्तेमाल किया जाता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, टैकोमीटर।
एक सॉफ्ट की आवर्तन गति को निर्धारित करने के लिए टैकोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है और एनोमीटर, एनोमीटर से हवा की शक्ति और गति को मापा जाता है और स्पीडोमीटर से जो कार, बस, ट्रक आदि की गति का पता लगाया जाता है और क्रोनोमीटर, क्रोनोमीटर से जलयानों पर सही समय मापा जाता है। एक बार और इसको रिपीट कर देते हैं। स्पीडोमीटर से कार, बस, ट्रक आदि का गति को पता लगाया जाता है और एनोमीटर से, एनोमीटर से हवा की शक्ति और गति की मापी जाती है और क्रोनोमीटर से जलयानों पर सही समय मापा जाता है। दोस्तों, इसका PDF वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे दे दिया गया है, आप वहां से जाइए और डाउनलोड कर लीजिए, या फिर किसी भी अपडेट के लिए हमारा ये व्हाट्सएप ग्रुप और नंबर है 8622904250, इस पर आप हमसे कांटेक्ट कीजिए। हमारा टेलीग्राम चैनल है MG Manish Guru, आप इसको ज्वाइन कीजिए और फेसबुक पेज है MG Manish Guru, आप इसको लाइक कीजिए किसी भी अपडेट के लिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ध्वनि प्रदूषण का प्रभाव नहीं है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, ओजोन क्षय। ध्वनि प्रदूषण का प्रभाव ओजोन का क्षय नहीं है और तीनों जो है इसका प्रभाव है। यहाँ पे नहीं है पूछा है, नहीं है पूछा है तो ओजोन क्षय और पशुओं की मौत, कर्णाद और उच्च रक्तचाप, ये तीनों प्रदूषण का प्रभाव पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? असत्य यहाँ पे बताना है। ध्वनि तरंगे कौन से तरंगे हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, विद्युतीय चुंबकीय। क्या है? विद्युतीय चुंबकीय। ध्वनि तरंगे विद्युतीय चुंबकीय तरंग है। ये जो इसमें देखिए यहाँ पे असत्य चुनना है, तो ये जो बोला गया है ध्वनि तरंगे विद्युतीय चुंबकीय हैं, ये गलत है। तो इस हिसाब से क्या है, असत्य चुनना है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और इसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। इंग्लिश में इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि कभी-कभी इंग्लिश में भी ऑप्शन में दे दिया जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। यहाँ पे असत्य चुनना है और इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, विद्युतीय चुंबकीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टरों द्वारा ठोस वस्तुओं को भेदने हेतु एवं हवाई अड्डों में किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, एक्सरे। डॉक्टरों द्वारा ठोस वस्तुओं की भेदन हेतु एवं हवाई अड्डों में एक्स किरणों का उपयोग किया जाता है, एक्स किरणों का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि के माप की यूनिट क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, ध्वनि की माप की यूनिट है डेसिबल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि का वेग अधिकतम कितना होता है या फिर किस में होता है? ध्वनि का वेग अधिकतम किस में होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, हाइड्रोजन में। ध्वनि का वेग अधिकतम हाइड्रोजन में होता है। और हाइड्रोजन में ध्वनि का चाल कितना होता है? तो 1270 मीटर प्रति सेकंड। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि तरंगे डैश में यात्रा नहीं कर सकती, मतलब किसमें यात्रा नहीं कर सकती ध्वनि तरंगे? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, खाली स्थान में। ध्वनि तरंगे खाली स्थान में यात्रा नहीं कर सकती है। ध्वनि के लिए माध्यम अनिवार्य है, मीडियम एक जरूरी है ध्वनि के लिए। अगला क्वेश्चन है 64 नंबर, रिक्त स्थान में सबसे उपयुक्त विकल्प भरे। क्या होगा? ध्वनि की प्रबलता इसके किस पर निर्भर करती है? क्या है? प्रबलता के बारे में बोला गया है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, आवृत्ति पे। ध्वनि की प्रबलता इसके, सॉरी, इसका सही उत्तर होगा option number C, option number C. यहाँ पे प्रबलता के बारे में बोला गया है, ध्वनि की प्रबलता आयाम पे निर्भर करता है। किस पे? आयाम पे। इसको चेकआउट कर लीजिएगा, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कि ध्वनि की प्रबलता इसके आयाम पर निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि, और अगर PDF में कोई भी टाइपिंग मिस्टेक होगा PDF में तो आप इसको करेक्शन कर लीजिएगा। वीडियो में यहाँ पे जो भी है ये 100% सटीक है, और PDF में मे भी अगर कोई भी टाइपिंग मिस्टेक हो जो कि हो, हो सकता है, आप उसको करेक्शन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि किस माध्यम से गुजर नहीं सकती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, निर्वातन से। निर्वातन से ध्वनि निर्वात से गमन नहीं कर सकती। अभी जस्ट हम लोग डिस्कस भी किए थे कि ध्वनि निर्वात से गमन नहीं कर सकती। अगला क्वेश्चन, वायु में जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान पर ध्वनि की गति क्या होगी? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, 331 मीटर प्रति सेकंड। वायु में जीरो डिग्री तापमान पर ध्वनि की गति 331 मीटर प्रति सेकंड होगी। अगला क्वेश्चन, किसी एकल आवृत्ति की आवाज को क्या कहा जाता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, क्या कहा जाता है? तो टोन कहा जाता है। किसी एकल आवृत्ति की आवाज को टोन कहा जाता है। दोस्तों, आप लोग किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं for CET, railway, SSC, BPSC, JPSC, किसी भी वन डे एग्जाम है जिसका आप तैयारी करते हैं तो उसके लिए ये 100% हेल्पफुल है। बेस्ड ऑन ये जो क्वेश्चन है ये N.C.E.R.T and previous year question पर ये आधारित है। चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, एक मिनट। नेक्स्ट है, ये न्यूमेरिकल है, ये रिसेंटली ग्रुप डी में शायद पूछा गया था। एक प्रसारण केंद्र इकहत्तर गुने दस के पावर चार हर्ज की आवृत्ति और तीन गुने दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड की गति के साथ को प्रसारित करता है, तो तरंगों द्वारा तरंग दैर्ध्य निकालना होगा। इसका जो अभी हम लोग जस्ट एक फार्मूला यूज किए थे, उस फार्मूला से हम लोग निकाल लेंगे कि न्यू इक्वल टू होता है सी बाई लैम्डा, और यहाँ पे लैम्डा जो है ये वाला, ये है तरंग दैर्ध्य, तो लैम्डा बराबर क्या होगा, लैम्डा बराबर होगा सी बाई न्यू, जो कि यहाँ पे न्यू क्या है, आवृत्ति है, न्यू यहाँ पे आवृत्ति है। तो इसको निकालते हैं। देखिए यहाँ पे क्या क्या दिया है, आवृत्ति यहाँ पे दे दिया है, यहाँ पे आवृत्ति दिया है तीन गुने दस के पावर आठ, और ये जो हर्ज दिया है, आवृत्ति यहाँ पे कितना दिया है, तीन गुने दस के पावर, सॉरी यहाँ पे आवृत्ति नहीं, तीन गुने दस के पावर आठ, स्पीड ऑफ लाइट होता है three into ten to the power eight, C का वैल्यू है यहाँ पे, सॉरी सी का वैल्यू है। और यहाँ पे देखिए सेवेंटी वन गुने दस के पावर चार, ये आपका आवृत्ति दिया है, सेवेंटी वन गुने दस के पावर चार। इसको जब सॉल्व करेंगे तीन गुने दस के पावर आठ, ये ये डायरेक्ट होता है, इसको आप याद कर लीजिएगा, speed of light three into ten to the power eight metre प्रति सेकंड होता है, और इकहत्तर गुने दस के पावर चार, इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो आएगा चार सौ बाईस पॉइंट पाँच मीटर। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। इसको आप और एक बार देख लीजिएगा, यहाँ पे जस्ट हम लोग ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, nu equal to C by lambda, यहाँ से लैम्डा निकाल देंगे, लैम्डा यहाँ पे तरंग दैर्ध्य है, सी है स्पीड ऑफ लाइट, प्रकाश की चाल है, तीन गुने दस के पावर एट मीटर प्रति सेकंड होता है। हर क्वेश्चन में हम लोग सी का वैल्यू यही यूज करते हैं। और यहाँ पे क्या दिया है, आवृत्ति दिया है इकहत्तर गुने दस के पावर चार, इसको सॉल्व कर देंगे आ जाएगा, मीटर में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि निम्न में क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यांत्रिक लहर है। क्या है? ध्वनि यांत्रिक लहर है। ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य यांत्रिक तरंगे होती है। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि की दृढ़ता जो दोहराए प्रतिबिंब का परिणाम होती है इसे क्या कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, प्रतिध्वनि कहा जाता है। ध्वनि की दृढ़ता जो दोहराए प्रतिबिंब का परिणाम होती है उसे प्रतिध्वनि कहा जाता है। अच्छा, प्रतिध्वनि ये जो है इसका एक और डेफिनेशन है, प्रतिध्वनि वह ध्वनि है जो किसी दृढ़ दीवार, पहाड़ आदि से टकराने के बाद पुनः सुनाई देती है, उसे प्रतिध्वनि कहते हैं। अगला है, वायु में ध्वनि की संचरण की घटना को किसमें होती है?
वायु में ध्वनि के संचरण की घटना किसमें होती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, रुद्धोष्म प्रक्रम में। रुद्धोष्म प्रक्रम में वायु में ध्वनि तरंग की प्रकृति रुद्धोष्म होती है। और लैप्लस के अनुसार जब ध्वनि माध्यम से गमन करता है तो समतापीय प्रक्रिया न होकर यह रुद्धोष्म प्रक्रिया होती है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्यों के लिए श्रव्य ध्वनि की आवृत्तियों की रेंज कितनी होती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, सोलह हजार से लेके बीस, सॉरी सोलह, यहाँ पे ये टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पे सोलह हजार नहीं होगा, सोलह हर्ट्ज से लेके बीस हजार हर्ट्ज, सोलह हर्ट्ज से लेकर बीस हजार, इसको के को हम लोग हजार से लिखते हैं, तो बीस हजार हर्ट्ज, सोलह हर्ट्ज से लेकर बीस हजार। मनुष्यों के लिए श्रव्य ध्वनि की आवृत्तियों की रेंज सोलह हजार से बीस हजार होती है और बीस हर्ट्ज से कम आवृत्ति के ध्वनि तरंगे के अवश्रव्य तरंगे कहते हैं और बीस हजार हर्ट्ज से अधिक ध्वनि तरंगे के पराश्रव्य तरंग कहते हैं। एक को कहते हैं अवश्रव्य जो कि बीस हर्ट्ज से कम हो और बीस हजार हर्ट्ज से अधिक ध्वनि के तरंगे को पराश्रव्य तरंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि की पिच इसकी किस चीज पर निर्भर करती है? देखिए यहाँ पे इंग्लिश वर्ड लिखा गया है, ये डायरेक्ट एग्जाम का क्वेश्चन है। पिच, पिच को हम लोग हिंदी में तारत्व कहते हैं, तारत्व। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, आवृत्ति। ध्वनि की पिच आवृत्ति पर निर्भर करती है। जैसे जैसे ध्वनि की आवृत्ति बढ़ती जाती है वैसे वैसे ध्वनि का तारत्व भी बढ़ता जाता है तथा ध्वनि तीक्ष्ण अथवा पतली होती जाती है। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि तरंगे स्थानांतरित क्या करती है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, ऊर्जा व संवेग दोनों को। ध्वनि तरंगे ऊर्जा व संवेग दोनों को स्थानांतरित करती है। ध्वनि तरंगे हैं जो ऊर्जा एवं संवेग का तो स्थानांतरण करता है लेकिन पदार्थ का संचरण नहीं करता है। किसका नहीं करता है? पदार्थ का संचरण नहीं करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी अनुदैर्ध्य तरंग में लगातार दो संपीड़न और दो लगातार विरलीकरण प्रक्रियाओं के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, तरंग दैर्ध्य। तरंग दैर्ध्य कहा जाता है। किसी अनुदैर्ध्य तरंग में लगातार दो संपीड़न और दो लगातार विरलीकरण प्रक्रिया के बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर पराध्वनि उत्पन्न कर सकता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, परपोइस, ये भी रिसेंटली एग्जाम का क्वेश्चन है। परपोइस जो है, परपोइसिस जानवर पराध्वनि उत्पन्न कर सकता है। परपोइसिस एक स्तनधारी है जो वेल के समान दिखता है। और पराश्रव्य ध्वनि जो है, पराश्रव्य तरंगे जो है, इसका रेंज क्या है तो 20,000 हर्ट्ज से ऊपर ध्वनि को कहते हैं। 20,000 हर्ट्ज से ऊपर ध्वनि के तरंगे को। अगला क्वेश्चन है, किसी विस्फोट के कारण समुद्र के तल पर बहने वाली लहरें क्या होती है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य दोनों। किसी विस्फोट के कारण समुद्र के तल पर बहने वाली लहरें अनुप्रस्थ एवं अनुदैर्ध्य दोनों होती है। <coughs> सॉरी। अगला क्वेश्चन है, विस्पंद का कारण क्या है? किसका कारण बताना है कि विस्पंद का कारण क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, लगभग समान आवृत्तियों के दो तरंगों का अध्यारोपण है। लगभग समान आवृत्तियों के दो तरंगों का अध्यारोपण के फलस्वरूप उसके आवृत्तियों में अंतर को विस्पंद कहते हैं। ध्वनि की तीव्रता में एक चढ़ाव तथा उतराव को मिलाकर उसे विस्पंद कहा जाता है। चढ़ाव और उतराव को मिलाकर उसको जब मिला देंगे तो उसी को हम लोग विस्पंद कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब प्रकाश किसी सतह से परावर्तित होती है तब इसके निम्न में कौन सी राशि नहीं बदलती है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, आवृत्ति। जब प्रकाश किसी सतह से परिवर्तित होती है तो आवृत्ति नहीं बदलती है। अन्य राशि जैसे वेग, आयाम एवं तरंगदैर्घ्य बदल जाती है। वेग हो गया, आयाम हो गया और तरंगदैर्घ्य, ये तीनों जो है बदल जाते हैं, केवल आवृत्ति नहीं बदलती है। अगला क्वेश्चन, सितार में श्रोता तथा श्रोता तक आने में ध्वनि का प्रकार क्या होता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, अनुदैर्ध्य प्रगामी। सितार से श्रोता तक आने में ध्वनि का प्रकार अनुदैर्ध्य प्रगामी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दृढ़ आधारों पर कसी डोरी का लंबाई 40 सेंटीमीटर है, इस पर उत्पन्न उत्पन्न अप्रगामी तरंग की अधिकतम तरंगदैर्घ्य सेंटीमीटर में क्या होगी? ये भी एक न्यूमेरिकल टाइप है, छोटा सा है। इसको देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। ये सब जनरली सिंगल डे एग्जाम है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये न्यूमेरिकल है तो ये नहीं आएगा। ये सिंगल डे एग्जाम में इस टाइप के छोटे छोटे बेसिक्स न्यूमेरिकल है वो पूछे जाते हैं किसी भी एग्जाम के लिए। चलिए इसको देखिए, यहाँ से यहाँ तक जो हमारा रेंज आया ये कितना है, ये है लैम्डा बाई टू, और यहाँ से यहाँ तक इसी की दूरी को हम लोग कहते हैं एल।
इसके लिए एक फॉर्मूला है, लंबाई बराबर एल जो है ये लंबाई है, यहाँ पे लिख देते हैं एल क्या है, लंबाई, लंबाई बराबर होता है L equal to lambda by two, और लैम्डा तरंगदैर्घ्य हमको निकालना है, यहाँ पे जो ये लैम्डा दिया है इसी को तरंगदैर्घ्य कहते हैं, एल गुने दो, और एल कितना है यहाँ पे, लंबाई कितना है 40 सेंटीमीटर गुने दो कितना हो गया 80 सेंटीमीटर। इसका आंसर आ जाएगा 80 सेंटीमीटर। यहाँ पे देखिए और एक बात है, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक्स भी है तो आप इसको करेक्शन कर लीजिएगा। ऑप्शन में है इसको जो यहाँ पे दो दो बार बीस आ गया है, ऑप्शन नंबर बी को यहाँ पे 80 बना लीजिएगा, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर क्या आ जाएगा, 80 सेंटीमीटर। ये टाइपिंग मिस्टेक है, 80 सेंटीमीटर। PDF में आप इसको करेक्शन कर लीजिएगा अगर टाइपिंग मिस्टेक हो तो। अगला क्वेश्चन है, सोनोमीटर का कार्य किस सिद्धांत पे है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, अनुनाद पे। सोनोमीटर का कार्य सिद्धांत अनुनाद पर आधारित है। किस पर आधारित है? तो अनुनाद पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आवृत्ति के रूप में डॉपलर विस्थापन निर्भर नहीं करता है, किस पर निर्भर नहीं करता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, स्रोत व प्रेक्षक के बीच की दूरी पर। आवृत्ति के रूप में डॉपलर विस्थापन निर्भर नहीं करता है स्रोत व प्रक्षेप के बीच की दूरी पर। अच्छा, डॉपलर प्रभाव किसे कहते हैं? ध्वनि की, यहाँ पे जो दिया है डॉपलर प्रभाव, ये किसे कहते हैं? तो ध्वनि की आवृत्ति में स्रोत तथा श्रोता के बीच आपेक्षिक गति के कारण वृद्धि या कमी होती है। दोनों है, वृद्धि भी हो या कमी हो, उसे डॉपलर प्रभाव कहते हैं। अगला क्वेश्चन, डॉपलर प्रभाव लागू होता है, किसमें होता है डॉपलर प्रभाव लागू? इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी, सापेक्ष गति के लिए। अभी हम लोग डिस्कस किए हैं जस्ट, इस सापेक्ष गति के लिए डॉपलर प्रभाव लागू होता है, सापेक्ष गति के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स किरणें उत्पन्न होने के कारण क्या है? इसका क्या है? एक्स किरणें उत्पन्न होने के कारण क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, परमाणिक ऊर्जा स्तर में परिवर्तन होना। देखिए इस चैप्टर में साउंड वेव में हम लोग करीब करीब लगभग दो से तीन चैप्टर इसी के अंदर कवर कर दिए हैं जो कि इससे रिलेटेड है, जैसे कि वेव एंड इट्स प्रॉपर्टी, तरंग एवं उसके गुण। इस चैप्टर में हम लोग साउंड वेव में हम लोग उसको भी कवर कर दिए हैं, तरंग एवं उसके गुण जो चैप्टर है, वेव का प्रॉपर्टी हो गया, इस टाइप के सभी क्वेश्चन यहाँ पे कवर कर दिए हैं। चलिए, तो इसका आंसर हो गया परमाणु ऊर्जा स्तर में परिवर्तन होना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में किसकी तरंगदैर्घ्य है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, अवरक्त विकिरण का। अवरक्त विकिरण का क्या है? निम्न विद्युत चुंबकीय विकिरणों के अवरक्त विकिरण की तरंगदैर्घ्य उच्चतम है। किसकी होती है उच्चतम? अवरक्त विकिरण का।
अच्छा, यहाँ पे आप, यहाँ पे आप लिख लीजिएगा कि क्वेश्चन जो है निम्न में से किसकी तरंग दैर्ध्य क्या है, दीर्घतम है, क्या है, दीर्घतम, दीर्घतम है। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी अवरक्त विकिरण। अवरक्त विकिरण की तरंग दैर्ध्य उच्चतम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में सर्वाधिक विभेदक विकिरण किसमें है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी गामा किरणें में। निम्न में सर्वाधिक विभेदक क्षमता वाला विकिरण है गामा किरण। ठीक है, गामा किरण जो है इसको हम लोग इस तरह से भी डिनोट करते हैं, गामा किरणें में। अगला क्वेश्चन, अवरक्त किरणों की तरंगदैर्ध्य की कोटि क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए दस हजार एंगस्ट्रॉम। अवरक्त किरणों की तरंगदैर्ध्य की कोटि है दस हजार एंगस्ट्रॉम होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में किसकी विभेदन क्षमता न्यूनतम होती है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन, यहाँ पे देखिए ऑप्शन को कुछ यहाँ पे करेक्शन कर लीजिएगा, ये ए नहीं है, यहाँ पे होगा अल्फा कण, ऑप्शन नंबर बी में होगा बीटा कण और ऑप्शन नंबर सी में होगा गामा कण। ये जो है टाइपिंग भैया जो है उनसे कुछ मिस्टेक हो गया है टाइपिंग करने में, वो अल्फा बीटा गामा को यहाँ पे ए बी समझ लिए थे इसीलिए। तो इसका करेक्शन ऑप्शन इसको करेक्शन कर लीजिएगा। इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर, इसमें क्या बताना है, निम्न में किसकी विभेदन क्षमता न्यूनतम होती है, न्यूनतम बताना है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए में अल्फा कण। अल्फा कण की विभेदन क्षमता न्यूनतम होती है। विभेदन क्षमता का बढ़ता क्रम क्या है इसको देख लेते हैं। सबसे ज्यादा है गामा में, उसके बाद है बीटा में और उसके बाद है अल्फा में। इसमें सबसे कम पूछा है तो सबसे कम किसका है, अल्फा जो है ये अल्फा का सबसे कम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से वैद्युत चुंबकीय तरंग की आवृत्ति अधिकतम किसमें है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए गामा किरणें। गामा किरणें की आवृत्ति सर्वाधिक होती है। अधिकतम इसमें पूछा है तो आवृत्ति इसका जो होता है सर्वाधिक होता है। आवृत्ति के आधार पर क्या क्या है, सबसे पहले जो है गामा, उसके बाद है दृश्य का, इस ऑप्शन के हिसाब से बता रहे हैं, उसके बाद है अवरक्त और उसके बाद है रेडियो का। सबसे पहले है गामा किरण का, उसके बाद दृश्य, उसके बाद अवरक्त, उसके बाद रेडियो का। ये आवृत्ति के हिसाब से है। इसमें अधिकतम पूछा है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गामा किरणें का। अगला क्वेश्चन, एक्स किरणें की तरंगदैर्ध्य की कोटि को किसमें होती है? एक्स किरणें का। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, एंगस्ट्रम। अभी हम लोग डिस्कस भी किए थे कि एंगस्ट्रम में एक्स किरणें की तरंगदैर्घ्य की कोटि जो होती है वो होती है एंगस्ट्रम में। और एक्स किरणों की खोज, जो एक्स किरण है इसकी खोज किसने की, ये भी एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, विलियम रोंटजन। कौन है? William, William Roentgen. Next question, laser क्या होती है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है, एक वर्णीय कला संबंध प्रकाश का एक पुंज है। लेजर एक वर्णीय कला संबंध प्रकाश का एक पुंज है। लेजर किरणें दिशात्मक, तीव्र एवं बिना अवशोषित हुए दूर तक जा सकती है। लेजर का आविष्कार कब हुआ? तो लेजर का 1960 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में किस वैद्युत चुंबकीय तरंग की आवृत्ति न्यूनतम है? सबसे न्यूनतम बताना है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, रेडियो तरंगे में। रेडियो तरंग की आवृत्ति सबसे न्यूनतम होती है। इसमें न्यूनतम देखिए रेडियो तरंग में, और गामा तरंग की आवृत्ति सर्वाधिक होती है। गामा में होती है मैक्सिमम, सबसे अधिक, और रेडियो तरंगे में सबसे कम होती है। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति में वैद्युत चुंबकीय तरंगे होती है कौन सा? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, अनुप्रस्थ। प्रकृति में वैद्युत चुंबकीय तरंगे अनुप्रस्थ तरंग है। यह तरंग माध्यम के लंबवत गमन करता है। इसके माध्यम के लंबवत गमन करता है अनुप्रस्थ तरंग। अगला क्वेश्चन है, लघुत्तम तरंगदैर्घ्य होती है कौन से होते हैं? लघुत्तम तरंगदैर्घ्य होती है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, गामा किरणें की। ये जो है वाई है, वाई को ये गामा किरणें लिखा गया है, लेकिन जो हमारे टाइपिंग वाले हैं उन्होंने इसको वाई समझ लिया था, इसीलिए इसको वाई टाइप कर दिए हैं। तो जितने भी वाई हैं वहां पे सभी पे वहां पे गामा किरण को आप लिख लीजिएगा। गामा किरणें क्या है? गामा किरणों लघुत्तम तरंगदैर्घ्य की किरणें है। तरंगदैर्घ्य का क्रम क्या है? देखिए, सबसे पहले है यहाँ पे गामा, सबसे पहले गामा, उसके बाद एक्सरे, उसके बाद है पराबैंगनी, उसके बाद है दृश्य, उसके बाद अवरक्त, उसके बाद माइक्रो, उसके बाद रेडियो। यहाँ पे लिख देता हूँ, यू हो गया, फिर वी हो गया, फिर आई हो गया, फिर माइक्रो हो गया, फिर रेडियो हो गया। तरंगदैर्घ्य के क्रम में है। अगला क्वेश्चन, इसमें क्या पूछा था कि लघुत्तम सबसे ज्यादा किसमें है? तो गामा किरण में। सबसे पहले यहाँ पे है गामा, उसके बाद है एक्सरे, उसके बाद है पराबैंगनी, उसके बाद दृश्य, नेक्स्ट है अवरक्त, उसके बाद माइक्रो, उसके बाद रेडियो। मिनिमम है रेडियो में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वैद्युत चुंबकीय तरंगों का मूल स्रोत क्या है? इसका सही उत्तर ऑप्शन, अच्छा इसमें क्वेश्चन क्या पूछा है, वैद्युत चुंबकीय तरंगों का मूल स्रोत क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, वैद्युत आवेशों के निरंतर कंपन का। वैद्युत चुंबकीय तरंगों का मूल स्रोत है वैद्युत आवेशों का निरंतर कंपन है। अगला क्वेश्चन, किसकी तरंगदैर्ध्य दीर्घतम होती है? किसकी तरंगदैर्ध्य दीर्घतम बताना है। इसका सही उत्तर ऑप्शन डी, रेडियो तरंगे के। अभी हम लोग जस्ट थोड़ी देर पहले इसको देखे थे कि रेडियो तरंग की तरंगदैर्ध्य दीर्घतम होती है। और रेडियो तरंग की खोज किसने की? तो मार्कोनी ने किया था। यहाँ भी है, रेडियो जो तरंगे है इसकी खोज किसने किया, ये भी एग्जाम में आते हैं। रेडियो तरंग की खोज किसने की? तो मार्कोनी ने। ये जो मैं पॉइंट बता रहा हूँ इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन, सूक्ष्म तरंगों का उपयोग किया जाता है, इसमें सूक्ष्म तरंगों का बताना है इसमें, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, उपर्युक्त सभी, सभी में किया जाता है। इसमें टेलीविजन, रेडियो प्रसारण और रडार निकाय में, और इसके साथ साथ माइक्रो ओवन में भी किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कृत्रिम उपग्रह द्वारा दूरसंचार के लिए प्रयुक्त तरंगे क्या होती हैं? इसका आंसर है ऑप्शन ए, सूक्ष्म तरंगे। क्या है? सूक्ष्म तरंगे। कृत्रिम उपग्रह द्वारा दूरसंचार के लिए प्रयुक्त तरंगे सूक्ष्म तरंगे हैं। और अभी हम लोग डिस्कस किए थे सूक्ष्म तरंगे जो है ये है रडार, रडार और तथा टेलीविजन संचार में इसका उपयोग किया जाता है सूक्ष्म तरंगे का। हंड्रेड नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, ओजोन परत जीव सेल की रक्षा करती है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? किसमें करती है, किससे करती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, पराबैंगनी विकिरण से। ओजोन परत जीव सेल की रक्षा पराबैंगनी विकिरणों से करती है। ओजोन परत की खोज किसने की? तो चार्ल्स फैब्री तथा हेनरी ब्यूसन ने किया था। कौन कौन है ओजोन परत का? ओजोन परत का यहाँ पे इसको लिख देते हैं, कौन कौन है? चार्ल्स, चार्ल्स फैब्री और कौन है? हेनरी ब्यूसन। कौन है? हेनरी ब्यूसन। इसको आप, इसको आप नोट कर लीजिए, हेनरी ब्यूसन, चार्ल्स फैब्री और हेनरी ब्यूसन। अगला क्वेश्चन है और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, आयनोस्फीयर के मुख्य घटक क्या होते हैं? इसका सही उत्तर ऑप्शन ई, इलेक्ट्रॉन एवं धन आयन। आयनोस्फीयर के मुख्य घटक हैं इलेक्ट्रॉन एवं धन आयन होते हैं। यहाँ पे हमारा ये जो चैप्टर है, यहाँ पे साउंड वेव ध्वनि तरंग, यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। और लास्ट टाइम एक बार और बोल देता हूँ, हमारा व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम को आप ज्वाइन कर लीजिए और फेसबुक पेज को आप लाइक कर लीजिए। आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं तो। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा या जरा सा भी हेल्पफुल लगा तो हमारे इस चैनल MG Manish Guru को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। किसी भी अपडेट या PDF के लिए जो भी है हमारा व्हाट्सअप ग्रुप, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।